ठीक है, चलो स्टार्ट करते हैं next question, that is question number 3। अब देखो इस क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, पहले एक बार पढ़ लेते हैं। Uh, from the following trial balance and adjustment given below of Reena and Aarti, यहाँ पे दो पार्टनर्स है, एक है रीना और एक Aarti. You are required to prepare जो हमेशा का trading account and profit and loss account आपको बनाना है, और क्या बनाना है आपको, बैलेंस शीट बनानी है, ठीक है, एज ऑन that date. हमारे पास ट्रायल बैलेंस दिया हुआ है 31 मार्च 2019 का पूरा समरी जो भी पूरा साल भर में हुआ है वो हमको यहाँ पे ट्रायल बैलेंस के रूप में हमको दिया हुआ है। अब उसके बाद नीचे Adjustment है, Adjustment जरा एक बार पढ़ लेते हैं। उसके पहले हम एक बार क्या करेंगे, आइटम्स जो भी है वो पढ़ लेते हैं जो हमारी परंपरा रही है। सबसे पहला आइटम क्या है, purchase, sundry debtors, sales return, opening stock, bad debt. जब भी आपको Bad debt दिखेगा आपको पता है क्या करना है, उस अमाउंट को क्या करना है, सर्कल कर देना है, क्लियर है। फिर है लैंड एंड बिल्डिंग, फर्नीचर, फिर है आपके पास discount, royalties, rent, salary, wages, insurance, drawings, Reena and Aarti, cash at bank, फिर क्या है कैश इन हैंड। और आपके पास क्या है यहाँ पे क्रेडिट साइड में सेल्स है, sundry creditors, purchase return, RDD. RDD भी आपको दिखेगा तो आपको क्या करना है, सर्कल करना है, बहुत अच्छे से पता है। और ये दोनों चीज क्या बोलेंगे इसको, ओल्ड। क्या बोलोगे इसको, ये भी ओल्ड है और ये भी क्या है आपका Bad debt भी क्या है, ओल्ड है, ठीक है। फिर आपके पास है Discount, कमीशन, कैपिटल, ठीक है। करंट अकाउंट तो दिया नहीं है, तो मतलब ये कौन सा मेथड हुआ, फिक्स मेथड की फ्लक्चुएटिंग। ये कौन सा हो गया, फ्लक्चुएटिंग, क्योंकि कैपिटल क्या होने वाले, फ्लक्चुएट होने वाले हैं, 50 और 30 ही रहने वाले नहीं है, ठीक है। अगर वैसा होता तो आपको करंट अकाउंट दे देते, तो आप वहां पे फिक्स कैपिटल मेथड करते, तो उसके अंदर करंट अकाउंट अलग से बनता, वो हमने पहले कवर किया हुआ है। अब है हमारे पास Adjustment, और उसके साथ साथ हम जो भी है वहां पे डॉट करना है वो हम कर देंगे। Closing stock was valued at rupees how much, 22,000, ठीक है। Write off 900 as bad and doubtful debt, ठीक है भाई, अच्छी बात है, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पे, ठीक है। क्रिएट प्रोविजन फॉर रिजर्व, ठीक है, डाउटफुल डेट 1000 रुपया, ये भी हो जाएगा। तो इसका मतलब ये दोनों चीज़ क्या है, ये न्यू है, न्यू Bad debt हो गया, और ये क्या हो गया, न्यू आपका रिजर्व, ये आपका न्यू Bad debt. एक और चीज़ यहाँ पे दी गई है, create provision for discount on debtors and creditors. तो ये आपके लिए मेरे ख्याल से पहली बार आया, और इसको अच्छे से यहाँ पे सर्कल कर दो, ठीक है, ये वाला चीज़ और ये वाला चीज़, क्योंकि दोनों हमको कैसे करना है, साथ में करना है, ये मैं आपको बताऊंगा। यहाँ पे provision for discount on debtors क्या होता है। उसके बाद आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस, तो उसके लिए आपको कहाँ पे डॉट करना पड़ेगा, सन्ड्री Debtors में डॉट करना पड़ेगा, वो आपने कर दिया, और तो किधर आने वाला नहीं है। Outstanding expenses, wages is 700 and salary is how much, 800। Wages 700 है, सैलरी 800 है, तो वेजेस पे आप पहुंचोगे, वेजेस पे आपने डॉट कर दिया, सैलरीज पे आपने डॉट कर दिया, क्लियर। अब उसके बाद है insurance is paid for 15 month, 15 महीने के लिए इंश्योरेंस पे किया गया है, विथ इफेक्ट फ्रॉम ठीक है, with effect from 1 April 2018। तो ये क्या Adjustment है ये भी मैं आपको बता दूंगा। इंश्योरेंस, इंश्योरेंस कहाँ पे है, देखो डेबिट साइड इंश्योरेंस ये रहा, ठीक है। तो यहाँ पे आपके लिए क्या है, एक और डॉट कर देता हूँ इंश्योरेंस के सामने। अब स्टार्ट करते हैं सम। अब आपको रूलिंग सबसे पहले रेडी रखनी है। अब ये वाले सम में मैंने क्या किया, ट्रेडिंग अलग बनाया। बहुत जन पूछ रहे थे सर वैसा अलग बना सकते हैं क्या, क्यों नहीं बना सकते हो। Trading and profit and loss account लिखते थे, यहाँ पे सिर्फ trading account for the year ended 31 March 2019 लिखा है मैंने। और नीचे देखो profit and loss account for the year ended 31/3/19। Clear है? तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। अब उसके बाद आपके पास है बैलेंस शीट जो आप बनाते हो, लाइबिलिटी एसेट पूरा का पूरा लिखा हुआ है। और ये रहा आपका यहाँ पे डेबिट साइड, ये है क्रेडिट साइड, ये है डेबिट साइड, ठीक है, और ये है, तो आपको कंफ्यूजन नहीं होगा। जो मैंने 60-40 बोला था, 40% should be your trading account और नीचे का जो होता है 60% वो क्या रखेंगे, पीएनएल। तो यहाँ पे वो दिक्कत होने वाली नहीं है क्योंकि हमने पूरा अकाउंट ही अलग बना दिया है। तो आप चाहो तो पूरा का पूरा पेज इन्वेस्ट करना चाहो, पूरा एक पेज ट्रेडिंग बना दो, पूरा एक पेज पीएनएल बना दो, तीसरा पेज बना दो बैलेंस शीट, और चौथे पेज में आपकी क्या हो जाएगी, वर्किंग। ठीक है, चलो ये है क्वेश्चन नंबर 3 प्रैक्टिकल problem का। सबसे पहले क्लोजिंग स्टॉक कितना दिया हुआ है, 22,000। तो ये तो आपका सबसे फेवरेट Adjustment है। ट्रेडिंग अकाउंट क्रेडिट साइड आप जाके पहुंच के लिखोगे डायरेक्टली बाय क्लोजिंग स्टॉक, ठीक है। अमाउंट कितना है, 22,000। Adjustment के हमेशा कितने इफेक्ट होंगे आपको पता है अच्छे से, कितने इफेक्ट होंगे, दो इफेक्ट होंगे, ठीक है। तो पहला यहाँ पे आ गया, दूसरा आप एसेट साइड पहुंच के आप क्या लिखोगे यहाँ पे, क्लोजिंग स्टॉक कितना है भाई, 22,000 रुपए, ठीक है। ये आपका काम यहाँ पे इस तरीके से हो गया। अब नेक्स्ट देखते हैं आगे, उसके बाद write off 900 is bad and doubtful debts and create provision for reserve for doubtful debt, ठीक है। इसके लिए मैंने एक पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट वीडियो अलग से पूरा का पूरा बनाया हुआ है, वो चीज़ आप ज़रा देख लेना, क्लियर है कि नहीं है। तो आपको वो वाली चीज़ भी मिली हुई है। तो वहाँ पे मैंने रिजर्व क्या होता है, प्रोविजन क्या होता है, बहुत अच्छे से डिटेल के अंदर इसी के बारे में मैंने कम से कम हाफ एन आवर के ऊपर मैंने इसी के बारे में डिस्कस किया हुआ है। और जो थर्ड पॉइंट है ना, provision for discount on debtors, वो भी मैंने आपको उधर क्या किया हुआ है, एक्सप्लेन किया हुआ है, तो वो आप देख लेना, तो आपका यहाँ पे इजीली काम बन जाएगा। अब उसको कैसे करोगे, सबसे पहले आपको लेना है सन्ड्री डेटर्स, ठीक है। कितना अमाउंट है भाई, 40,000। तो सन्ड्री डेटर्स होता कहाँ पे, क्लोजिंग स्टॉक के नीचे मैं लिखता हूँ यहाँ पे सन्ड्री, ये मैं अलग कलर से करता हूँ आपके लिए ताकि आपको इजीली पता चल जाए। सन्ड्री डेटर्स कितना है, 40,000, ठीक है। ये हो गया सन्ड्री डेटर्स 40,000 रुपीस। अब आपको इसमें से क्या निकालना है, लेस न्यू Bad debts, ठीक है। ये सबसे पहले आप गायब करोगे, अरे सॉरी 40,000 इनर कॉलम में आएगा ना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ये लो अब लिख लिया मैंने। अब न्यू Bad Debt कितना है भाई देखते हैं नीचे। Write off nine thousand nine hundred for bad and doubtful debt, ठीक है भाई नौ सौ रुपये का नुकसान हो गया, ये हमको पता चला Adjustment के रूप से। फोर्टी थाउजेंड पहले आना चाहिए था, नौ सौ रुपये आने वाला नहीं है। ये लेस कर दोगे तो कितना हो जाएगा, थर्टी नाइन वन हंड्रेड, ठीक है कि नहीं है। अब उसके बाद आपको निकालना है यहाँ से प्रोविजन। कितना प्रोविजन निकालते हो आप, provision for reserve for doubtful debt, that is new provision. Same चीज आप लिखो ना चाहो लिख दो, provision for reserve and doubtful debts कितना है भाई, एट, अच्छा अमाउंट दे दिया है, परसेंटेज देते तो आप परसेंटेज निकालते हैं, तो यहाँ पे अमाउंट दिया हुआ है कितना, थाउजेंड रुपीज, तो आपको मिलेगा थर्टी एट वन हंड्रेड, ठीक है। अब ये हो गया यहाँ तक आपने, ये आप पहले भी करते थे, ऐसी बात नहीं है कि कुछ आपने नया किया है, ठीक है। इसको मैं यहाँ पे रखता हूँ, इसके सेकंड इफेक्ट मैं क्या करता हूँ आपको पास करवा देता हूँ, तो आपको क्या होगा, कंफ्यूजन क्रिएट होगा नहीं। अब आप यहाँ पे पहुंच के सबसे पहले लिखोगे टू ओल्ड Bad Debt, कितना है भाई ओल्ड Bad Debt, सर्कल किया हुआ है पाँच सौ रुपया, ये पाँच सौ रुपये का नुकसान पहले ही हो गया था। ऐड नया नुकसान पता चला है, that is new Bad Debt, कितना है भाई नौ सौ रुपया। हाँ कि ना, ऐसे अमाउंट्स आपको याद हो जाने चाहिए, एक बार देखा कि नहीं अमाउंट पता हो जाना चाहिए कि अरे भाई वहां से नौ सौ रुपये का नुकसान हो गया, ठीक है। कोई भी अमाउंट छूटने नहीं चाहिए, आपको पता चलना चाहिए कितना पैसा आ रहा है बिजनेस में, नहीं तो आप कैसे बिजनेस करोगे, बराबर है कि नहीं। मालूम पड़ा काम करते जा रहे हो करते जा रहे हो, आपका बिजनेस है लॉस में, लेकिन आप काम करते जा रहे हो करते जा रहे हो, तो कितना पैसा आ रहा है कितना जा रहा है, ये सब चीज़ें आपको इन्फॉर्मेशन पता होनी चाहिए। अब इसके अंदर से और आपने जो रिजर्व बनाया that is new RDD reserve for bad and doubtful debt, ये कितना था, हजार रुपया था आपके लिए। लेस ओल्ड RDD कितना है भाई ओल्ड RDD यहाँ पे आठ सौ रुपया, तो ये आप क्या करोगे लेस कर दोगे और बाकी सब टोटल करके आप बाहर ले लो, that is what five hundred plus nine hundred plus thousand minus eight hundred, तो बाहर कितना जा रहा है वन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड। अब बोलोगे सर क्या आप ऐसा नया बता रहे हो, ये तो हमने पहले भी किया हुआ है, नया कुछ नहीं है भाई, सेम है, इतना तो काम हो गया आपका। यहाँ पे थोड़े से चेंजेस होने वाले हैं, जो एक Adjustment दिया हुआ है वो। अब देखो होता क्या जरा समझो, यहाँ पे डेटर्स से आपको पैसे लेने थे फोर्टी थाउजेंड रुपीज मार्केट से, ठीक है। अब आपको पता चला नौ सौ रुपये आने वाले नहीं है, आपने उसको लॉस मान लिया, तो आपके पास बचा कितना थर्टी नाइन वन हंड्रेड आने वाला है। उसमें से आप मानते हो कि हजार रुपये आने वाला नहीं है, आपने माना है ऐसा कि हजार रुपये आने वाला नहीं है। अब पैसे कितने आने हैं, 38,100। अब आप जब आप एक्चुअल में पेमेंट कलेक्शन करोगे तब कुछ राउंड फिगर में किसी का बिलिंग होगा। मेरे को एक डेटर से पैसे लेने हैं 10,050 रुपीज, तो 50 रुपए देगा क्या, बोलेगा राउंड फिगर करो यार 10,000 रुपए में काम कंप्लीट, बिल खत्म। तो 50 रुपीज वो तो क्या हुआ, लॉस हुआ ना, तो वो क्या हुआ, खर्चा हो गया एक तरीके से, तो वो एक्सपेंस कौन बेयर करेगा। तो उस डिस्काउंट के लिए क्या निकाला जाता है, अलग से उसको अमाउंट निकाला जाता है। उसी के लिए यहाँ पे देखो क्या बोला गया है, create provision for discount on debtors at 3%। मतलब जितना भी डेटर्स का कलेक्शन है हम उसमें से मानते हैं कि 3% हमको क्या देना पड़ेगा, डिस्काउंट देना पड़ेगा सामने से, ताकि हमारा पैसा क्या हो जाए, कवर हो जाए। ठीक है, तो यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा less provision for discount on debtors कितना होगा, 3% एट 3%। तो किसका 3% निकालोगे, 38,100 इंटू 3%, तो आंसर इज व्हाट, 1143, उसमें से माइनस कर दो 38,100, तो आपको आंसर मिला है 36,957। ठीक है, तो ये आपका पहला Adjustment हो गया। तो इससे आपको क्या पता चला, सबसे पहले सन्ड्री डेटर्स लिखोगे, उसके अंदर कुछ Adjustment है, सपोज बिल्स, अ, डिसऑनर का कुछ है, ठीक है कि नहीं है, बिल्स के रिलेटेड कुछ है, या सन्ड्री डेटर्स के, या कोई स-, क्या बोलते हैं आपने सेल किया हुआ है उसकी एंट्री भूल चुके, तो पहले वो, वो सब Adjustment होने के बाद Bad डेट वाला Adjustment, उसके बाद लास्ट में provision for discount on debtors. अगर कुछ भी नहीं है डायरेक्टली प्रोविजन बोला तो डायरेक्टली आप प्रोविजन ही करोगे ना, क्लियर है कि नहीं है। ये तो हुआ एक इफेक्ट। सेकंड इफेक्ट देना बाकी है, कहां पे दोगे, खर्चा वापस इसको आपने डिस्काउंट माना है तो इसको आप पीएनएल में पहुंच के लिखोगे to provision on discount on debtors. Clear है, अमाउंट इज 1143। क्लियर है, ये एक पार्ट हुआ Adjustment का आपका, क्लियर है कि नहीं। एक पार्ट मतलब कौन सा, क्वेश्चन नंबर, अ, Adjustment नंबर 3 का provision for discount on debtors हुआ। वैसे ही क्रेडिटर्स से 5% मतलब अभी जो बिजनेस है वो बाहर से माल खरीदता है, क्लियर है कि नहीं है, तो वो भी जब पेमेंट करेगा तो सामने से डिस्काउंट एक्सेप्ट, अ, एक्सपेक्ट करेगा कि नहीं करेगा। जैसे पेमेंट करने को आया 10,000 या 11,350, तो बोलेगा यार 50 रुपये छोड़, या बोलेगा 350 छोड़, या पूरा 11,000 में खत्म कर दे, ठीक है, इतना तो हम डीलिंग करते, क्या ऊपर का छुट्टा पैसा ले रहा है। तो जब बिजनेस भी पे करेगा, जब मैं भी पे करूंगा तो डिस्काउंट सामने से एक्सपेक्ट करूंगा और सामने से उतना बिल काट के दे दूंगा, भाई 50-100 रुपये क्या एडजस्ट करना है। तो वैसा डिस्काउंट कितना होना चाहिए, 5% मैं मानता हूं कि मैं कम पे करूंगा, क्लियर है कि नहीं। तो उसका प्रोविजन निकालना है। तो सन्ड्री क्रेडिटर्स कितना है, यहाँ पे भी एक डॉट आना चाहिए, कितना, 25,700। तो आप पहुंचोगे सन्ड्री डेटर्स तो हो चुका है, सन्ड्री क्रेडिटर्स सन्ड्री क्रेडिटर्स कितना अमाउंट है भाई, 25,700, ठीक है, less provision for discount on creditors at कितना परसेंटेज है बोलो, 5%, ठीक है। तो 25,700 into 5% that is 1285, ये आप लेस कर दोगे, क्लियर है? क्यों लेस? क्योंकि आपको 25,700 लोगों को पे करने थे, लेकिन आप एक्सपेक्ट करते हो कि इतना तो मैं डिस्काउंट कवर कर लूंगा, तो अल्टीमेटली आपके पास से कितनी लाइबिलिटी बचती है, 24,415। क्लियर है? ये सब कैलकुलेशन बराबर चेक करना, कोई दिक्कत आनी नहीं चाहिए। और ये आपको लिए क्या बन जाएगा, एक तरीके का फायदा हो गया। तो यहाँ पे मैं जगह छोड़ता हूँ, पहली लाइन ग्रॉस प्रॉफिट अगर आया तो उसके लिए, उसके नीचे लिखता हूँ मैं यहाँ पे by provision for discount on creditors, कितना लोगे भाई, 1285, ठीक है। ये आप इस तरीके से लिख दोगे। तो ये दोनों Adjustment आपको अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। इसके साथ साथ कॉन्सेप्ट वीडियो आप जरा कंप्लीट कर लेना RDD के ऊपर, आपको कभी भी तकलीफ इसके अंदर आने वाली नहीं है। मैंने आपको एक्चुअल रीजन क्यों ये किया जाता है ये भी मैंने आपको बता दिया, और Adjustment भी हमने क्या किया, कंप्लीट किया। क्लियर है? चलो इसी के साथ साथ कितने हो गए, first Adjustment is completed, second is completed, third is also completed. अब फोर्थ वाले में तो ज़्यादा कुछ है नहीं, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस, अ, वेजेस है और सैलरी है। तो सबसे पहले वेजेस कितना है भाई, वेजेस है 800 रुपया। तो सबसे पहले वेजेस कहाँ पे आएगा आपका, ट्रेडिंग में। तो ट्रेडिंग में आप जैसे ही आप पहुंचते हो तो ऊपर आपके आइटम होंगे, सबसे पहले होगा to opening stock, next will be to purchases. एक लाइन आप जगह छोड़ोगे, किसके लिए आप छोड़ोगे, सेल्स, आ, सॉरी परचेस रिटर्न कुछ होगा तो उसके लिए लेस करके रखो, नहीं भी है तो आप रिटर्न लिखना और नील करके आप टोटल बाहर ले लोगे तो भी चलेगा, वैसे ही हमको करना है। Next is our Adjustment is normal वाला, that is what to wages, how much it is, amount is 800। अब हम देखते हैं आउटस्टैंडिंग कितना है, वेजेस लोगों को देना बाकी 700 रुपया। ऐड आउटस्टैंडिंग, ठीक है, आउटस्टैंडिंग वेजेस कितना करोगे, 700, तो 8 प्लस 7 हो जाएगा पंद्रह, फिफ्टीन और दो जीरो पंद्रह सौ। वैसे ही आपके पास एक और था, क्या था आपके पास, सैलरी ना, तो क्या लिखोगे, टू सैलरीज, अमाउंट देखो भाई कितना है यहाँ पे, अमाउंट डॉट करके रखा है 3000 और आउटस्टैंडिंग कितना है 800, तो to salaries 3000, add outstanding एट हंड्रेड रुपीज़, तो हो जाएगा टोटल 3800 बाहर। सेकंड इफेक्ट देना बाकी है, ये आपका लाइबिलिटी है, आपको चुकानी है, तो आप लाइबिलिटी साइड पहुंच जाओगे। लाइबिलिटी साइड पहुंच के आप क्या लिखोगे यहाँ पे, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस, शॉर्ट फॉर्म मत लिखना, पूरा लिखना, that is wages and salary. Wages was 700, salaries was 800, total 1500 ये आपका बाहर चला गया इस तरीके से। अब आपके पास क्या बचता है, उसके बाद दोनों Adjustment हो चुके हैं। अब insurance is paid for 15 months with effect from कितना, फर्स्ट अप्रैल 2018। मतलब जो भी आपने पे किया हुआ है स्टार्टिंग ऑफ द ईयर ही पे कर दिया था, लेकिन वो 15 महीने के लिए पे किया, तो 3 महीने का एडवांस क्या आप 12 महीने की एंट्री करते हो, फाइनेंशियल ईयर 12 महीने का होता है, क्लियर है कि नहीं। 3 महीने का आपने एड-, ए, क्या बोलते हैं एक्स्ट्रा पे किया, एडवांस इंश्योरेंस दे दिया है, तो इंश्योरेंस में डॉट किया हुआ था कितना, 1500। कैलकुलेशन भी बहुत सिंपल है, आप डिवाइड बाय 15 कर दो तो कितना 100 रुपीस आया एक महीने का, तो 300 रुपये क्या है आपका एडवांस है। तो कैसे करोगे आप यहाँ पे, सबसे पहले आप Adjustment में पहुंचोगे, सैलरी के नीचे आप लिखोगे to insurance 1500 less prepaid insurance for 3 months, ठीक है, 3 मंथ्स कितना होगा, ठीक है, लेस प्रीपेड इंश्योरेंस कितना बताओ भाई, 300 रुपया जो मैंने आपको अभी जस्ट बताया, बाहर कितना जाएगा, ठीक है, 1200 रुपया हो गया इतना। अब ये आपका लाइबिलिटी तो है नहीं, आपको जब पेमेंट करने आएगा आप कब पे करोगे, अप्रैल का आपने पे किया, अप्रैल मई जून, जून के बाद आप पे करोगे, 3 महीने का ऑलरेडी पेड है, तो ये आपका एसेट साइड चला जाएगा। आप लिखोगे यहाँ पे प्रीपेड इंश्योरेंस 300, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, नीचे जा रहा है, आपके पास तो जगह बहुत होगी। क्लोजिंग स्टॉक मैंने बहुत नीचे ले लिया था क्योंकि ऊपर एसेट तो ज़्यादा इतने होंगे भी नहीं, कुछ फ़र्क नहीं है। अब क्या बचता है, ठीक है, हो गया ना, दोनों, दोनों Adjustment दोनों साइड के दे दिए। इसी के साथ पूरे के पूरे Adjustment कंप्लीट हो चुके हैं। अब क्या करना है, पोस्टिंग, उसके बाद टोटलिंग। पोस्टिंग तो यार बहुत सिंपल है। परचेस, अब आप समझ रहे हो, देखो कितना नीट एंड क्लीन है आपका जो सोल्यूशन आप कर भी रहे हो, क्वेश्चन पेपर भी आप इतने क्वेश्चन पेपर या जो भी आप बुक से रेफर करोगे वो आप इतने अच्छे तरीके से क्लीन रखो। वो आधा मुझे बिल्कुल पसंद नहीं, परचेस कहाँ जाता है यार सबको पता है, आप इतना सम करते हो तो बार बार मैं क्यों आपको लिखाऊँ purchase, trading account, debit side, sundry creditors, बार बार चिल्लाओ भाई यार पता है वहाँ पे क्यों हम मेहनत करें, उससे जो चीज़ें हैं उसको डिटेल में सीखने में हम लोग क्या करें, अपने आप को ट्रेन करें। तो परचेस 35,800, थर्टी फाइव एट हंड्रेड, ठीक है। नेक्स्ट है उसके बाद सन्ड्री डेटर्स हो गया, सेल्स रिटर्न हज़ार रुपया, तो सेल्स पता है यहाँ पे सेल्स आएगा, लिखोगे by sales less return thousand rupees, ठीक है। ओपनिंग स्टॉक 18,100, तो आप यहाँ पे लिखोगे डायरेक्टली आउटर कॉलम 18,100। कभी कोई सम में ओपनिंग स्टॉक नहीं दिया, आप डैश कर दो, कोई गलत आंसर नहीं है। क्यों? क्योंकि उसका मतलब क्या आप इंटरप्रिटेशन कर सकते हो कि वो बिजनेस जस्ट अभी चालू हुआ है, पहला वो फाइनेंशियल ईयर उसका फर्स्ट ईयर ही है, तो ओपनिंग स्टॉक है ही नहीं, अभी जस्ट परचेज किया है, ठीक है कि नहीं है, तो कहाँ ओपनिंग स्टॉक बनेगा? पिछले साल खत्म होगा, पिछले साल क्लोजिंग स्टॉक कुछ था ही नहीं, तो ओपनिंग कैसे बनेगा? तो नेक्स्ट ईयर ओपनिंग बन जाएगा। तो फर्स्ट ईयर अगर कुछ भी नहीं दिया है तो डैश डाल देना।
Bad debts हो गया, land and building 25,000, land and building 25,000। फिर एक और फर्नीचर था उसके नीचे, उसी टाइम मैंने देख लिया था 20,000, तो ये भी लिख लेता हूँ directly outer column. Land and building हो चुका है, फर्नीचर हो चुका है, Discount, अभी Discount देखो डेबिट साइड है तो this is an expense, discount allowed कितना, 1000 रुपीज। तो आपने देखो एक प्रोविजन भी बना के रखा था, ठीक है, Discount, तो आप यहाँ पे पहुँच के लिखोगे टू Discount allowed 1000 rupees, ठीक है, 1000 ही है बराबर। फिर क्या है, रॉयल्टीज या पे करोगे, ये हमेशा कहाँ पे जाएगा, ट्रेडिंग अकाउंट में ही जाएगा, क्योंकि उस, वो जो भी यूज़ होना है रॉयल्टी वहाँ पे ही होगा। 700, ठीक है। उसके बाद है रेंट 1900, जो आप जगह यूज़ कर रहे रहेंगे ऑफिस के लिए या फैक्ट्री के लिए, आपने रेंट पे किया 1900। अगर स्पेसिफाई किया है क्या फैक्ट्री रेंट, तो आप कहाँ पे लिखोगे, ट्रेडिंग। कुछ भी नहीं बोला है तो अभी ये आपको सोचना, इंटरप्रेट करना है, ये ऑफिस के लिए रेंट है, अदरवाइज उन लोग बता देते। तो रेंट आप लिखोगे डायरेक्टली यहाँ पे Discount के नीचे टू रेंट 1900, ठीक है। तो ये वाला इन्फॉर्मेशन भी हो गया लिख के। अब ज़्यादा बचना बचा नहीं है सम के अंदर। सैलरी वेजेस इंश्योरेंस हो चुका है, ड्राइंग्स 2000 एंड 1000, तो ये भी ले लेते हैं, बहुत सिंपल सम है। यहाँ पे लिखोगे पार्टनर्स
कैपिटल अकाउंट, कौन है दो पार्टनर्स, रीना एंड आरती। तो यहाँ पे रखता हूँ रीना के लिए दो तीन लाइन छोड़ के आरती, जो भी है कैपिटल बैलेंस आ जाएगा, लेस ड्राइंग्स, लेस ड्राइंग्स। आप पोस्टिंग कर रहे हो तो उसके इफेक्ट कितने होंगे, सिर्फ एक जहाँ पे आना चाहिए उसी जगह पे जाके लिख देना और कुछ अलग सोचना मत। 2000 एंड 1000, रीना के लिए ड्राइंग्स है 2000, यहाँ पे कितना है 1000, ठीक है, पक्का। चलो उसके बाद है cash in hand, cash at bank, यहाँ पे नीचे ही ले लेता हूँ मैं कैश इन हैंड। मैं यहाँ पे देखो ऊपर भी लिख सकता था पर मेरे को वो हायरार्की ब्रेक नहीं करनी, क्लोजिंग स्टॉक, ठीक है, फिर जो एसेट्स हैं उसको हिसाब से पहले फिक्स्ड एसेट, फिर फिक्टिशियस एसेट्स, फिर जो करंट एसेट की जो कहानी चलती नीचे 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 लिखते जा रहा हूँ मैं। कैश इन हैंड कितना आएगा और है cash at bank, cash in hand 17,500 और बैंक में कितना पैसा है भाई 2000, ओ sorry cash at bank is 11,500, ठीक है।
अगर आप इसको चाहो तो इनर कॉलम लिख के 2000, 1500 टोटल भी आप बाहर ले सकते हो। उसके पहले आपको कैश एंड कैश इक्विवेलेंट ऊपर हेडिंग भी दे सकते हो। इसी तरीके से करो, सही है, कोई दिक्कत नहीं है, यही सही है। अब उसके बाद आपको क्या करना है, डेबिट साइड पूरा हो चुका है, सेल्स का अमाउंट है आपके पास 58,200, तो सेल्स के इधर आप जाके पहुंचोगे, किधर गया ये रहा 58,200, उसमें से आप माइनस कर दो 57,200 के हज़ार रुपये आपका क्या रिटर्न हो चुका है, आपने माल बेचा था वापस से वो आ चुका है, तो वो तो सेल्स के अंदर आप गिनोगे नहीं, उसको आपको लेस करना पड़ेगा। तो सेल्स हो चुका है, सेल्स रिटर्न उसमें से लेस कर दिया है। परचेज रिटर्न 500 रुपया, जो परचेज किया था लेस रिटर्न 500, तो क्या बचेगा 35,300, ये 5 प्लस 3 कितना हो जाएगा 8, तो ये वाला टोटल भी हम लोग ने बाहर ले लिया। अब RDD आपने सॉल्व कर दिया है, Discount 250, इसका मतलब क्या हुआ, ये डिस्काउंट रिसीव्ड, कमीशन मिला है, मतलब कमीशन रिसीव के क्रेडिट साइड है, आपको ये मिला है। दो चीज लिख लेते हैं यहाँ पे पीएनएल में नीचे, by discount received by commission received. कितना है भाई डिस्काउंट रिसीव्ड बताओ आराम से, फिफ-, 50 है और कमीशन है 250, टोटल कितना जाएगा, दोनों बाहर ही लिखोगे 250 ठीक है, ये भी आपने लिख लिया इस तरीके से।
अब आगे क्या बचता है आपके लिए, कैपिटल 50 और 30 है तो बस बैलेंस लिख लो 50,000, और यहाँ पे क्या लिख दोगे 30,000। ठीक है, पूरा सम अभी आपके हवाले, पेंसिल टोटल निकाल के रेडी रहना। यहाँ पे पेंसिल टोटल, बहुत जन के डाउट ये भी आते हैं सर बैलेंसिंग कैसे करते हैं, ग्रॉस प्रॉफिट कैसे निकालते हैं, नेट प्रॉफिट कैसे निकालते हैं, हर सम में मैंने एक्सप्लेन किया हुआ है, कोई चिंता मत करो। इस बार वापस से मैं कर रहा हूँ अभी, पहले आपको सिर्फ पेंसिल टोटल निकाल के रेडी रहना। ठीक है, पेंसिल टोटल मतलब क्या, ये जो डेबिट साइड का जो है ना, जैसे 18,100, 15,300, 1,500, 700, ये सबका टोटल आप यहाँ पे लिख के रखो, क्लियर। उसके बाद क्रेडिट साइड का टोटल यहाँ पे लिख के रखो, वैसे ही पीएनएल का टोटल लिख के रखो, फिर हम साथ में इसको क्या करेंगे, कंप्लीट करेंगे।
ठीक है, चलो टोटलिंग करते हैं फटाफट। अब उसके पहले एक छोटा सा करेक्शन यहाँ पे ध्यान दो, ये 35,500 है तो ये बाहर कितना जाएगा, 35,000। ठीक है, और एक चीज़, अब यहाँ पे जब मैंने पढ़ा है आपको तो ये नीचे पेज किया नहीं, मेरे को लगा ये पांच ही Adjustment है। डेप्रिशिएट लैंड एंड बिल्डिंग कुछ गलत नहीं हुआ है, ये सिर्फ दिखा नहीं था, तो आपको ये चीज़ कवर कर लेनी थी। डेप्रिसिएशन लैंड एंड बिल्डिंग 5%, कुछ नहीं, बस यहाँ पे आ जाओ लैंड एंड बिल्डिंग के इधर फर्नीचर मैं यहाँ पे ले लेता हूँ नीचे, फर्नीचर 20,000 लेस डेप्रिसिएशन एट 5%। वहाँ पे मैंने बोला भी था ना, देखो इस पर डेप्रिसिएशन नहीं है, पर एक नीचे था वो छूट गया, दिखाई नहीं क्योंकि मैं नीचे गया ही नहीं, मेरे को लगा सम कंप्लीट हो गया। डेप्रिसिएशन एट 5% यहाँ पे ही है, तो कितना करोगे, और ये भी कहाँ पे आ जाएगा, इनर कॉलम में आ जाएगा। ठीक है, 5% निकालना है आपको 25,000 का, आंसर इज 1250, लेस करके आप बाहर ले लोगे, आपको आंसर मिलेगा 23,750। ठीक है, सेकंड इफेक्ट आपको बहुत अच्छे से पता है, यहाँ पे पहुंच के आप लिखोगे to depreciation on land and building 1250। ठीक है, अब हम स्टार्ट करते हैं बैलेंसिंग। सबसे पहले आपके पास अमाउंट है 57,200 प्लस 22,000, तो 79,200 आता है, तो आप यहाँ पे लिखोगे 79,200। ठीक है, ये आपका टोटल आ गया। अब आप डेबिट साइड कंपेयर करोगे, 18,100 प्लस 35,000, 1,500 प्लस 700, तो कितना मिला आपको 55,000।
थ्री हंड्रेड। अब कौन से साइड ज़्यादा है, सीधी सी बात है क्रेडिट साइड ज़्यादा है, seventy nine two hundred, seventy nine two hundred. तो डेबिट साइड कम आया, तो यहाँ पे आप क्या लिखोगे, to gross profit carry forward, that is fifty, uh, seventy nine two hundred minus fifty five three hundred करो तो आपको आंसर मिल जाएगा twenty three nine hundred. So twenty three nine hundred is your gross profit. ये आप नीचे लेके आ जाओगे by gross profit carry forward, sorry brought forward twenty three nine hundred. ठीक है, ये हो गया लिख के, एक बार चेक कर लेते हैं आंसर, ठीक है कि नहीं है। ट्वेंटी थ्री नाइन हंड्रेड बराबर हमारा एग्जैक्टली यहाँ पे मैच हो गया। ठीक है, अब नेट प्रॉफिट देखते हैं हमारा सही आता है कि नहीं, टैली होता है कि नहीं, देखते हैं। अब सबसे पहले twenty three nine hundred plus one two eight five plus fifty plus two fifty, तो कितना आंसर मिला twenty five four eighty five. अब डेबिट साइड का सब जो भी टोटल है प्लस करते हैं, that is one thousand six hundred, one one four three, three thousand eight hundred, one thousand two hundred, thousand, one thousand nine hundred, one two five zero. कितना आंसर आया वन वन एट नाइन थ्री। कौन सा ज़्यादा है, ट्वेंटी फाइव फोर एट फाइव ज़्यादा है, तो आपको क्या मिलेगा, नेट प्रॉफिट मिलेगा। तो कैसे मिलेगा, इस तरीके से, कौन से साइड ज़्यादा है, ट्वेंटी फाइव फोर एट फाइव इधर लिख दिया, ट्वेंटी फाइव फोर एट फाइव यहाँ पे लिख दिया। क्लियर है। अब आप क्या लिखोगे यहाँ पे, to net profit transfer to capital account. कैसे ट्रांसफर करोगे भाई, दो जन है, कौन कौन है भाई, रीना और आरती। अब कैसे बांटोगे, वर्किंग नोट नंबर वन, सबसे पहले कितना प्रॉफिट आया वो देख लो, twenty five, uh, five, uh, twenty five four eighty four minus eleven thousand eight ninety three करो, आपको आंसर मिलेगा थर्टीन थाउजेंड फाइव नाइन्टी टू। इसका ब्रेकअप मैं आपको यहाँ पे देता हूँ, ये टोटल इसका आपका इधर चला जाएगा। अब देखते हैं कैसे करोगे, that is net profit one three five nine two. अब आपको किसमें बांटना है, देखो यहाँ पे दिया हुआ है सेवेंथ वाला, Reena and Aarti are sharing profit and ratio in their capital ratio. तो कैपिटल कितना था भाई, देखो फिफ्टी थाउजेंड और थर्टी थाउजेंड, सब जीरो हटा दो, फाइव इज टू थ्री टोटल। इसका मतलब पूरा जो हिस्सा है पाँच प्लस तीन आठ हिस्से होने हैं, तो टोटल हिस्सा होगा आठ। उसमें से रीना को मिलेंगे पाँच हिस्से, आरती को मिलेंगे तीन हिस्से, तो थ्री बाय एट, वहाँ पे फाइव बाय एट। मतलब पहले तो कितना टोटल हिस्सा करना है आपको, fifty thousand is to thirty thousand था, तो सब जीरो हट गए, इक्वलिटी पे आ जाओ, फाइव इज टू थ्री। ठीक है, तो टोटल पीस कितने होने केक के, एट, उसमें से
रीना को कितना मिलना है? 5 हिस्सा, और आरती को मिलना है 3 हिस्सा। तो ये करोगे कैसे? ये बहुत जन ने भी पूछा था मेरे को, सर ये भी बता दो। तो ये लो, multiply by 5 divide by 8, same चीज़ यहाँ पे 13592 मल्टीप्लाई बाय 2 डिवाइड बाय 8। तो इसको आराम से सॉल्व करो, आपको आंसर मिल जाएंगे। आंसर मिलेगा 8495 5097। इसका ब्रेकअप यहाँ पे रहेगा 8495 5097। तो ये आप क्या करोगे, यहाँ से ऐड कर दोगे, ऐड नेट प्रॉफिट, क्योंकि रीना पूरे साल मेहनत करने का प्रॉफिट लेंगे, और यहाँ पे भी करोगे ऐड नेट प्रॉफिट, कितना होगा भाई 8495, 5097। तो आप करो सबसे पहले 50,000 में से 2,000 लेस प्लस 8495, टोटल आपका जाना चाहिए बाहर 56,495। और दूसरा है आपके पास 30,000 में से 1000 रुपया ड्राइंग्स का और 5097 प्रॉफिट का, तो बचता है 23,903। आराम से डेबिट साइड क्रेडिट साइड दोनों टोटल करो, पूरा का पूरा मैच होना चाहिए। मैं भी करता हूँ, कुछ डिफरेंस आया तो देखेंगे क्या गलत होगा, बाकी इतना ख़त्म करो। तो इसके साथ हमारा प्रैक्टिकल problem 3 भी कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे आपका टैली किस पे हो रहा है 116507 पे, और यहाँ पे भी आ जाओ, टैली किस पे हो रहा है 116507 पे। क्लियर है? चलो अब आप एक बार देख लो पूरा, कुछ आपका मिस्टेक हुआ है तो करेक्शन कर लेना। सिर्फ वो नीचे Adjustment छूट गया तो मैंने देखा ही नहीं था, तो वो डेप्रिसिएशन वाला छूट गया, बाकी तो कुछ नहीं है। ये रहा आपके लिए trading account, sorry P N L account, ये नीचे वर्किंग आपके लिए वर्किंग नोट की आप लिख सकते हो आराम से, that is distribution of net profit between partners. फिर ये रही आपके लिए पूरी की पूरी बैलेंस शीट जो टैली हो रही है हमारी 1,16,507 पे, ठीक है।